पहले हम बनाएंगे आपल जूस यानकी सेब का जूस तो इसके लिए एक आपल लिया मैंने यहां और पहले इसके स्किन को यानकी छिलके को और यह जो सेंटर का बीज वाला पोर्शन है इसे हटा देंगे और फिर इसे छोटे टुक्डों में कट करके डालेंगे एक ब्लेंड जादा कर सकते हैं साथ में डालेंगे आधा चोटा चमच काला नमक एक से दो चोटे चमच डालेंगे इसमें नीबू का रस यह आप अपने अकॉर्डिंग काम या जादा भी कर सकते हैं पान से छे आइस क्यूब डाली मैंने इसमें और फिर डालेंगे एक कप ठंडा पानी पानी की कॉंटिटी आप अपने अकॉर्डिंग यानि की जूस की कंसिस्टेंसी के अकॉर्डिंग कम जादा भी कर सकते हैं तो बस इसी अब हमें अच्छो से ब्लेंड कर लेना है और इसी के साथ हमारा यह बहुत ही टेस्टी हर का खटा मीठा सा आपल जूस तायार है फाइनल गानिशिंग करेंगे थोड़े आपल चंक्स के साथ तो है ना कितना आसान इसे बनाना आप भी इसे जरूर ट्राइ करिएगा और मेरे साथ अपना